नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे विद्यार्थियों के हल्ला बोल अभियान की सरकार की एक घोषणा की। विद्यार्थी इस समय पूरे उत्तर प्रदेश के और पूरे भारत के आक्रोशित हैं। सरकार की रोजगार विरोधी नीति की विद्यार्थी मांग कर रहे हैं कि सरकार का जो संविदा प्रस्ताव है सरकार उसको वापस ले ले और जितने भी खाली पद हैं उनको भरा जाए। इसको लेकर के विद्यार्थी जगह जगह पर प्रदर्शन कर रहे हैं, चाहे वो सोशल मीडिया हो, चाहे वो सड़कों पर हो या किसी पार्क पर। कल 17 सितंबर को राष्ट्रीय बेरोजगारी दिवस मनाया गया और युवा मंच की तरफ से एक काफ़ी बड़ा प्रदर्शन किया गया था बालसन चौराहे पर। विद्यार्थी शांतिपूर्ण धरना प्रदर्शन दे रहे थे, बहुत सारे विद्यार्थियों को गिरफ्तार कर लिया गया। कल मैंने अपने वीडियो के माध्यम से बताया था कि विद्यार्थी जो है वो वहाँ पर अपनी मांगों को रख रहे हैं और अपने पोस्टर बैनर के द्वारा दिखा रहे हैं कि खाली पदों को भरा जाए और संविदा प्रस्ताव वापस लिया जाए। इसी क्रम में कल अनिल सिंह जो युवा मंच के अध्यक्ष हैं और अमरेंद्र सिंह बाहुबली, ये जो दो फोटो आप देख रहे हैं, ये अमरेंद्र सिंह और ये अनिल सिंह, इन दोनों लोगों को अभी भी सरकार ने छोड़ा नहीं है। बहुत सारे विद्यार्थी इन लोगों के बारे में पूछ रहे थे कि सर इन लोगों का क्या हुआ, तो जानकारी जहां तक ये मिल रही है सूत्रों के हवाले से कि शायद हो सकता है कि तीन बजे इनको कचहरी में मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाए और उसके बाद में शायद इनको जेल भेज दिया जाए। विद्यार्थी हैं, विद्यार्थी अपनी मांग पूरी कर रहे थे, विद्यार्थी इसके अलावा और कर भी क्या सकते हैं, और अगर ऐसा होता है तो ये सरासर अन्याय है। फिलहाल जो है पुष्टि वो तीन बजे हो जाएगी आ, कि तीन बजे क्या होता है, मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाता है या पेश नहीं किया जाता है। और जो भी जानकारी होगी आपको मैं आज इसकी जानकारी पूरी देता रहूँगा। लेकिन ये कहूँगा कि जो काम इन लोगों ने किया वो वाकई काबिल तारीफ़ है। सरकार जो है बैकफुट पे आ चुकी है और इसी की वजह से सरकार ने आज एक मीटिंग की है और उस मीटिंग में उत्तर प्रदेश सरकार ने कहा कि जितने भी उत्तर प्रदेश के खाली पद हैं वो तत्काल भरे जाएं, छः महीने के अंदर जो सभी नियुक्ति पत्र हैं वो दे दिए जाएं। फिलहाल अभी ये दोनों युवा अनिल सिंह और अमरेंद्र सिंह ये जॉर्ज टाउन थाने पर हैं और कुछ धाराएं शायद लगाई गई हैं और जो जानकारी होगी मैं आपको शाम तक ज़रूर दे दूंगा, जैसे ये छूटते हैं या जो भी इनके साथ में होता है। लेकिन सरकार चाहती और प्रशासन चाहता तो इनको कल ही छोड़ देता और छोड़ देना भी चाहिए था, क्योंकि ये विद्यार्थी हैं और ये केवल अपनी जायज़ मांगे रख रहे थे और केवल शांतिपूर्ण प्रदर्शन कर रहे थे। मैं उन विद्यार्थियों से भी कहना चाहूँगा जो वहाँ पर पत्थर वत्थर फेंकने लगे थे, तो ऐसी घटना नहीं होनी चाहिए जिससे सारे विद्यार्थी बदनाम हों और विद्यार्थी हैं, विद्यार्थियों को विद्यार्थी की तरह ही प्रदर्शन करना चाहिए। हाँ, बात कर रहे थे इन विद्यार्थियों की मांगों का और उसका उसके बाद में उत्तर प्रदेश सरकार के बैकफुट आने का। उत्तर प्रदेश सरकार ने जो है भले ही इन लोगों के साथ में गलत व्यवहार किया हो, इनको दो दिन तक पकड़ करके रखा है और अभी भी इनके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता है कि क्या होगा या क्या नहीं होगा, लेकिन सरकार के कानों में ये बात ज़रूर पहुंच गई है कि उत्तर प्रदेश का युवा आखिरकार क्या चाहता है और इसी की वजह से आज उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने ये आदेश दिया है कि ये देखिए यहाँ पर ये न्यूज़ 24 की न्यूज़ है, लिखा है आयोग और भर्ती बोर्ड प्रमुखों के साथ सीएम करेंगे बैठक। और नीचे लिखा है छह महीने में बांटे जाएँगे नियुक्ति पत्र, न्यूज़ पारदर्शी निष्पक्ष तरीके से तेजी से कराई जाए भर्तियाँ, रोजगार को लेकर के एक्शन में सरकार। तो ये इन युवाओं का ही असर है कि इन लोगों ने सरकार से ये बात मनवाई। फिलहाल सरकार ने केवल घोषणा की है, अभी हमको बहुत ज़्यादा विश्वास सरकार पर नहीं करना चाहिए। लेकिन मैं धन्यवाद देना चाहूँगा इन विद्यार्थियों का जिन्होंने इस आंदोलन को किया और पूरे विद्यार्थी जागरूक हो सके। नीचे देखिए लिखा हुआ है कि सीएम ने विभागों से मांगा खाली पदों का ब्यौरा, तो एक साल से मांगा जा रहा है।
हो नहीं रही है, इसलिए उन्होंने एक डेडलाइन दी है और इस डेडलाइन के दरमियान इन तमाम चीजों को जो कि अभी वो बता रहे थे, ये चीजें लाई जाएं, सबमिट की जाएं और उसके बाद में भर्ती की पूरी प्रक्रिया को जल्द से जल्द पूरा कर लिया जाए। तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अधिकारियों के साथ में, अफसरों के साथ इस बैठक में सख्त दिशा निर्देश दिए हैं। पारदर्शी तरीके से तीन महीने में भर्ती प्रक्रिया की शुरुआत के लिए बात कही गई है। छह महीने के भीतर भीतर नियुक्ति पत्र बांटे जाएंगे। जल्द ही सभी आयोगों, भर्ती बोर्डों के प्रमुखों के साथ में एक और बैठक होगी। रोजगार को लेकर के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कुछ इस तरीके से एक बार फिर से अधिकारियों को फटकार लगाई है और ये कहा है कि कई सारी ऐसी चीजें जो सुनिश्चित की जानी चाहिए, जो वक्त पर होना चाहिए, वो चीजें नहीं हो पाती हैं, इसलिए अब आगे आने वाले दिनों में सख्त कदम उठाए जाने की जरूरत है। तीन महीने की डेडलाइन और फिर छह महीने में नियुक्ति पत्र देने की बात, एक फ्रेमवर्क दिया गया है, यानी कि इस अवधि के भीतर भीतर इन तमाम लोगों को अपनी प्रक्रिया जो शुरू
तो आखिरकार यही कार्य सरकार को पहले कर लेना चाहिए। आखिरकार इतने सारे विद्यार्थियों की आहुति क्यों ले ली? बहुत सारे विद्यार्थियों ने आत्महत्या भी कर ली है, बहुत सारे विद्यार्थियों ने लाठियां भी खाई हैं, बहुत सारे विद्यार्थी गिरफ्तार भी हुए हैं। तो ठीक है दोस्तों, फिलहाल और जो युवा मंच के अध्यक्ष हैं और महासचिव हैं, मैं इनके बारे में आपको थोड़ी देर में अपडेट दूंगा जॉर्ज टाउन थाने से सीधे। ये हो गया आज का वीडियो। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एक बात और कहना चाहूँगा कि इन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर कर दिया करें, लाइक भी किया करें। जिन मित्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया और सब्सक्राइब भी कर लिया करें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।